दोस्तों, आइए आज के इस वीडियो में आपके साथ मैं KHAN SIR का जो बुक है दोस्तों एनटीपीसी का प्रैक्टिस सेट, उसी से आपको मैं प्रैक्टिस सेट संख्या 20 का अपडेट दूँगा इस वीडियो में। पीडीएफ की बात रही तो आपको मैं वीडियो के अंत में चर्चा करूँगा किस तरह से आपको पीडीएफ डाउनलोड करना है, कहाँ आपको मिलेगा। और दोस्तों एक चीज़ और बता दूँ, यदि आपके कोई आसपास में एनटीपीसी का एग्ज़ाम दिए होंगे तो आप उनसे पूछिएगा किस तरह का रीजनिंग पूछा गया। तो मैं बता दूँ आपको शॉर्टकट में कि रीजनिंग जो पूछा गया दोस्तों उसमें भी पजल टाइप का, तो देखिए उसमें बहुत ही गजब गजब क्वेश्चन पूछा गया। इसमें उसी तरह का क्वेश्चन दिया गया। मैथ का लेवल के बारे में आपको मैं उतना नहीं कर सकता, लेकिन रीजनिंग के बारे में आपको मैं बता दूँ कि इसमें जो पजल टाइप का क्वेश्चन दिया गया था और पूछा गया था, इसी तरह का क्वेश्चन उसमें भी थे, जिसमें जिसमें कि बड़े-बड़े पजल टाइप का क्वेश्चन दिया गया था। तो इसीलिए मैं कहूँगा इसको एक बार आप प्रैक्टिस ज़रूर कीजिएगा। तो डाउनलोड कर लीजिएगा इसको, उसका लिंक वैसे डिस्क्रिप्शन दे दिया जाएगा और आप इसको बनाइएगा। तो दोस्तों आइए आज के इस वीडियो में आपके साथ में चर्चा करता हूँ फिलहाल चालीस जो इसमें दिया गया है जनरल अवेयरनेस का क्वेश्चन, उसी के बारे में। तो देखिए दोस्तों एक नंबर क्वेश्चन, उसमें भी जनरल अवेयरनेस का कहता है निम्नलिखित में से कौन सा नगर गुप्त वंश की राजधानी था? कौन सा नगर था जो गुप्त वंश की राजधानी था? इसका देखिए आपको चार ऑप्शन दिया गया है। आंसर जो होगा आपका ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा, पाटलिपुत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन देखता हूँ, दो नंबर कहता है क्वेश्चन, भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त की नियुक्ति कौन करता है? निर्वाचन आयुक्त की नियुक्ति कौन करता है? तो दोस्तों इसका जो नियुक्ति होता है राष्ट्रपति के द्वारा होता है। आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन। और दोस्तों ये अनुच्छेद आपको हो जाएगा 324 का दो के अंतर्गत इसकी नियुक्ति राष्ट्रपति करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर तीन, क्वेश्चन आपका कहता है लोकसभा अध्यक्ष अपना त्यागपत्र किसे संबोधित करते हैं? तो लोकसभा जो है अपना त्यागपत्र किसको संबोधित करते हैं? तो आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर तीन, लोकसभा के उपाध्यक्ष को। दोस्तों इसका अनुच्छेद आपको हो जाएगा 94। अगला क्वेश्चन नंबर देखिए चार, कहता है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम सत्र की अध्यक्ष किसने की, यानी अध्यक्षता किसने की? तो आंसर जो होगा आपका ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा, डब्ल्यू सी बनर्जी, व्योमेश चंद्र बनर्जी। और दोस्तों भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की जो स्थापना हुआ था उन्नीस सौ पचासी को किया गया था और इसको स्थापना किन्होंने किया था? ए ओ ह्यूम ने इसकी स्थापना किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखता हूँ, क्वेश्चन नंबर पाँच देखिए, कहता है निम्नलिखित में से किस लेखक ने अकबर के दीन ए इलाही को उनकी मूर्खता का न कि बुद्धिमत्ता का स्मारक कहा है? किसने इस बात को कहा है? पाँच का आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, विसेंट स्मिथ ने कहा। किसने कहा? Vincent Smith. Next question देखिए, सिक्स नंबर क्या क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से भारत का कौन सा क्षेत्र पारिस्थितिकीय अति क्रियाशील स्थल हॉट स्पॉट माना जाता है? हॉट स्पॉट माना जाता है वो उसका नाम कहता है आपको बताने के लिए। तो छः नंबर का आंसर वैसे देखिए आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा, यानी पश्चिमी घाट को हॉट स्पॉट माना जाता है। अगला question number seven, seven number question आपका देखिए कहता है, किस सरकार ने मुख्यमंत्री महिला उत्कर्ष योजना शुरू की? किसने की मुख्यमंत्री महिला उत्कर्ष योजना की शुरुआत? चलिए इसका ऑप्शन देखते हैं। देखिए इसमें आपको चार ऑप्शन दिया गया है, तो आंसर जो होगा आपका ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा, यानी गुजरात के मुख्यमंत्री विजय रूपानी के द्वारा इसकी शुरुआत की गई। अगला क्वेश्चन देखिए, ये क्वेश्चन धार्मिक क्षेत्र से है, आप इसे आंसर इसका जानते होंगे। क्वेश्चन कहता है, कठोपनिषद में नचिकेता नामक एक किशोर और देवता के बीच हुई बातचीत दर्ज है, निम्नलिखित में से कौन सा देवता नचिकेता से बात कर रहा है? तो दोस्तों इसका आंसर जो होगा आपका ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, यानी भगवान यम नचिकेता से बात करता था। अगला देखिए, ये आपका न्यूमेरिकल है। दोस्तों इस न्यूमेरिकल को आप बनाइएगा, इसका आंसर इसे मैं टिक आउट कर देता हूँ, ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दस नंबर क्वेश्चन आपका कहता है, ऊर्जा का वह कौन सा स्रोत है जो सबसे कम भूमंडलीय तापमान बढ़ाता है? कौन है ऊर्जा का स्रोत जो क्या करता है, कम भूमंडलीय तापमान को बढ़ाता है? आंसर जो होगा आपका क्वेश्चन नंबर दस का आंसर हो जाएगा आपको दो, यानी भूतापीय ऊर्जा। अगला क्वेश्चन देखता हूँ ग्यारह नंबर, कहता है तारामंडल सप्तऋषि को पश्चिम निवासी किस नाम से जाना जाता है? इसका जो आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर हो जाएगा तीन, बिग डीपर के नाम से जानते। किसके नाम से? बिग डीपर के नाम से इसको जानते हैं। अगला क्वेश्चन नंबर देखिए बारह, कहता है विख्यात व्यक्तित्व अंग रीता का हाल ही में निधन हो गया, वह एक अनुभवी थे। तो दोस्तों उनका संबंध किससे था? तो देखिए इसका आंसर आपको हो जाएगा वो क्या थे? पर्वतारोही। अब दोस्तों इनके बारे में शॉर्टकट आपको बता दूं, ये जो थे दोस्तों नेपाल के थे, इनको बहत्तर वर्ष की आयु में इनका निधन हो गया। और ये जो है बिना ऑक्सीजन का लगातार दस बार एवरेस्ट पर इन्होंने क्या किया, फतह किया और यह फतह करने वाले पहले व्यक्ति हुए। और दोस्तों ये जो है दुनिया के सबसे ऊंचे पर्वत पर सभी चढ़ाई की उन्नीस सौ तिरासी और उन्नीस सौ छियासी के बीच में बिना ऑक्सीजन के। और इनको जो है, इनका देखिए आप नाम एक याद कर लीजिए, ये आपके लिए इम्पोर्टेंट हो सकता है। इनको कहा जाता है सनो लेपर्ड, इनको कहा जाता है सनो लेपर्ड के नाम से इनको जाना जाता है। और इनको दोस्तों गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में 2017 में भी शामिल किया गया था। अगला क्वेश्चन देखता हूँ। क्वेश्चन आपका कहता है दादा साहब फाल्के पुरस्कार किस क्षेत्र में महत्वपूर्ण सार्वजनिक उपलब्धि के लिए दिया जाता है? तो इसे आप जानते होंगे दादा साहब फाल्के पुरस्कार जो है दिया जाता है आपको फिल्म के क्षेत्र में। इसका आंसर आप जानते हो। चलिए ऑप्शन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह का ऑप्शन देखिए, इसका आंसर आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, फिल्म। अगला क्वेश्चन है आपका, भारत में हरित क्रांति का जनक किसे कहा जाता है? दोस्तों यहाँ देखिए कुछ क्वेश्चन में मिसप्रिंट हो गया है। इसका आंसर देखिए यहाँ नॉर्मन बोरलॉग सही है, लेकिन यहाँ क्या होना चाहिए विश्व में। यहाँ देखिए यहाँ आपको मिस कर दिया, विश्व में होना चाहिए। भारत के लिए आपको हो जाएंगे कौन? एम एस स्वामीनाथन। भारत के लिए एम एस स्वामीनाथन और विश्व के लिए नॉर्मन बोरलॉग। ये आपका आंसर विश्व के लिए सही हो, इसको आप मिस्टेक के रूप में सही कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा दाता परमाणु नहीं है? तो दाता परमाणु कौन सा नहीं है? तो ऑप्शन हो जाएगा आपका चार नंबर अल्युमिनियम।
नेक्स्ट क्वेश्चन सोलह नंबर कहता है, सुभाष चंद्र बोस ने निम्नलिखित में से किस पार्टी की स्थापना की थी? तो सुभाष चंद्र बोस ने किस पार्टी का स्थापना की थी? तो उन्नीस सौ उनचालीस में फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना सुभाष चंद्र बोस ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, साइंस से क्वेश्चन है, निम्न में कौन सा तत्व लोहे के साथ मिश्रित होने पर इस्पात बनता है जो उच्च ताप का प्रतिरोध कर सकता है, जिसमें उच्च कठोरता तथा अपघर्षण प्रतिरोधकता होती है? इसका क्या आंसर होता है? चलिए चार ऑप्शन दिया गया है। तो दोस्तों इसका आंसर वैसे हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर दो, यानी क्रोमियम। क्या हो जाएगा? क्रोमियम आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका अठारह नंबर, भारत में 1936 में स्थापित प्रथम राष्ट्रीय उद्यान का नाम क्या रखा गया था? दोस्तों इसका जो आंसर है आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, हेली राष्ट्रीय उद्यान। अब दोस्तों ये जो है इसका नया नाम क्या है? जिम कार्बेट नेशनल पार्क। इसका स्थापना वैसे 1936 में किया गया था और ये उत्तराखंड के नैनीताल जिले में स्थित है। अगला क्वेश्चन देखता हूँ। अगला क्वेश्चन नंबर आपका हो जाएगा उन्नीस नंबर, माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम छिन्न अंग वाली भारतीय महिला कौन है? तो दोस्तों इनकी जीवनी एक बार आप जरूर देखिएगा। इनका आंसर है अरुणिमा सिन्हा। इनकी जीवनी देखिएगा, बहुत ही प्रेरणादायक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिग्स बोसान शब्द किससे संबंधित है? हिग्स बोसान शब्द है किससे संबंधित है? चलिए देखते हैं इसका ऑप्शन। तो ऑप्शन में देख लीजिए हो जाएगा, ये क्या है? गॉड पार्टिकल है। हिग्स बोसान क्या है? गॉड पार्टिकल। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन देखिए इक्कीस नंबर कहता है, इक्कीस नंबर क्वेश्चन कहता है, संस्थाएँ और संघ बनाने का अधिकार किस प्रकार का अधिकार है? ये कैसा अधिकार है? संस्थाएँ और संघ बनाने का अधिकार कैसा अधिकार है? क्वेश्चन नंबर इक्कीस का आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर दो। यह जो है केवल नागरिकों के लिए सुनिश्चित स्वतंत्रता का अधिकार है। अगला क्वेश्चन है, अब दोस्तों ये क्वेश्चन आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट, चलिए चर्चा कर लेता हूँ। कहता है ओजोन छेद से क्या तात्पर्य है? ओजोन छेद से क्या तात्पर्य है? चलिए इसका आंसर हो जाएगा आपको ऑप्शन नंबर तीन, समताप मंडल में ओजोन परत की मोटाई कम होना। दोस्तों इस क्वेश्चन के बारे में आपसे मैं कहूँगा, आप यदि जानते हैं तो आप इसको डिटेल से इसके डिस्क्रिप्शन में, सॉरी इसके कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा, क्योंकि इसमें क्या है कुछ खास जानकारी दिया गया था। क्वेश्चन नंबर तेईस देखिए, कहता है केंद्रीय ऊर्जा मंत्री आर के सिंह ने जी टी ए एम पहल की शुरुआत की जिससे अक्षय ऊर्जा क्षेत्र में प्रतिभागियों की संख्या में वृद्धि होगी। जी टी ए एम का पूर्ण रूप क्या है? जी टी ए एम का पूर्ण रूप क्या है? तो इसका जो पूर्ण रूप होगा, इसका आंसर आपको मैं वैसे बता दे रहा हूँ, ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा, green term ahead market, green term ahead market, इसका आंसर ये होगा। अब देखिए अगला क्वेश्चन आप कहता है मिलान करने के लिए, चलिए सिंपल इसका मिलान करते हैं। इंद्रावती ये क्या है? बाघ आरक्षित क्षेत्र है, ये आपको हो जाएगा छत्तीसगढ़ में। पेरियार कहाँ है? केरल में। सिमलीपाल कहाँ है? तो उड़ीसा में। बांदीपुर कहाँ है? कर्नाटक में। इस प्रकार से आपका आंसर हो जाएगा, इसको देख लीजिएगा। आगे जो क्वेश्चन है आपका कहता है व्हाइट लेग हॉर्न एक किस्म है, ये किसकी किस्म है? इसका आंसर आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, क्या हो जाएगा? कुकु कुट्टो, कुकु कुट्टो आंसर हो जाएगा, ये इसकी किस्म है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखता हूँ, अगला क्वेश्चन चलिए छब्बीस नंबर कहता है क्वेश्चन, एक कंडक्टर का प्रतिरोध किसके व्युत्क्रमानुपाती होती है? तो कंडक्टर का प्रतिरोध जो है किसके व्युत्क्रमानुपाती होता है, ये आपका साइंस का बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आंसर आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, क्या हो जाएगा? अनुप्रस्थ भाग के क्षेत्रफल के अनुक्रमानुपाती होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए सत्ताईस नंबर, पौधे मिट्टी में घुले हुए नाइट्रेट को अवशोषित करते हैं तथा उन्हें परिवर्तित कर देते हैं, उसको किसके रूप में परिवर्तित कर देता है? क्वेश्चन नंबर सत्ताईस का आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार, यानी ऑप्शन नंबर चार आपका आंसर हो जाएगा, यानी प्रोटीन। अगला क्वेश्चन देखता हूँ, अगला क्वेश्चन हो जाएगा आपका अट्ठाईस नंबर। तो देखिए अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन देख लेता हूँ दोस्तों, ये क्वेश्चन आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। वैसे चलिए देखते हैं। क्वेश्चन आपका कहता है जब टीवी का स्विच ऑन किया जाता है तब क्या होता है। देखिए इसमें आपको क्वेश्चन दिया है जब टीवी के स्विच को ऑन किया जाता है तब क्या होता है। देखिए इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, श्रव्य और दृश्य दोनों एक साथ शुरू होते हैं। आगे क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर उनतीस, देखिए कहता है क्वेश्चन आपका, युवा जो कि प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना के अंतर्गत एक कौशल विकास कार्यक्रम है जिसके द्वारा प्रारंभ किया गया है? किसके द्वारा ये प्रारंभ किया गया है? प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना, इसकी शुरुआत किसके द्वारा किया गया? चलिए इसका आंसर जानते हैं। क्वेश्चन नंबर उनतीस का जो आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा, दिल्ली पुलिस ने इसकी शुरुआत की। अगला क्वेश्चन है आपका, देखिए ये बहुत ही अजीब क्वेश्चन, चिकित्सा शिक्षा के लिए आईजी नोबेल पुरस्कार 2020 से किसे सम्मानित किया गया? इसका आंसर आपको हो जाएगा नरेंद्र मोदी को दिया गया। अगला क्वेश्चन है, सतारिया किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? सतारिया जो है किस राज्य की शास्त्रीय नृत्य शैली है? तो दोस्तों इसका जो आंसर क्वेश्चन नंबर इकतीस का आंसर हो जाएगा आपका तीन नंबर ऑप्शन यानी असम। नेक्स्ट क्वेश्चन देखता हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर हो जाएगा आपका बत्तीस। बत्तीस नंबर कहता है क्वेश्चन, भारत के प्रथम उर्वरक संयंत्र स्थापित किया गया था, ये आपको कहाँ किया गया था? आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर दो, सिंदरी, सिंदरी झारखंड। आगे क्वेश्चन आप कहता है किसी तत्व के समस्थानिक से तात्पर्य है, समस्थानिक का मतलब क्या होता है, ये आपको क्वेश्चन कह रहा है। चलिए आंसर देखते हैं। तैंतीस नंबर क्वेश्चन आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर देखिए चार। चार में देखिए दिया गया है उस तत्व के वे परमाणु जिनकी परमाणु संख्या समान हो, इसका आंसर ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है चौंतीस नंबर, कहता निम्नलिखित में से किस सिख गुरु ने गुरुमुखी लिपि की शुरुआत की? गुरुमुखी लिपि की शुरुआत किसने की? आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर दो, गुरु अंगद देव ने। गुरु अंगद देव आंसर हो जाएगा। दोस्तों ये जो क्वेश्चन पैंतीस नंबर इस तरह का क्वेश्चन है तो आपको यदि डिटेल से जानकारी है तभी आप इसको लगाइए, नहीं तो गलती हो सकता है। कहता है निम्न वाक्यों पर विचार कर सही उत्तर चयन कीजिए। देखिए ये में कहता है कथन, हिमालय से निकलने वाली नदियां बारहमासी नदियां हैं। आर में कहता है आपको तर्क, हिमालयी नदियों का उद्गम स्रोत हिमालयों में स्थित है। देखिए इसका जो आंसर होगा आपका क्वेश्चन नंबर आपका कितना था, क्वेश्चन नंबर पैंतीस, पैंतीस का देखिए आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। ए और आर दोनों सही है और आर ए की पुष्टि करता है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर छत्तीस, निम्न में किसका उपयोग यूरिया उर्वरक के उत्पादन में किया जाता है? यूरिया उर्वरक जो है इसके उत्पादन में किसका प्रयोग किया जाता है? तो देखिए इसका आंसर क्या होगा, छत्तीस का आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, यानी कार्बन डाइऑक्साइड, आंसर एक नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में भारत में प्रथम सहकारी आंदोलन आरंभ हुआ था? सहकारी आंदोलन किस क्षेत्र में सर्वप्रथम हुआ था? क्वेश्चन ये कह रहा, आंसर देख लेते हैं, आंसर आपका वैसे हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, कृषि ऋण के क्षेत्र में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपका, ये लगभग करंट अफेयर से क्वेश्चन है। अड़तीस नंबर, प्रसिद्ध क्रिकेटर इयान बेल ने क्रिकेट के सभी प्रारूपों से अपने संन्यास की घोषणा की, वह किस देश की है? तो दोस्तों ये जो है इयान बेल किस देश के क्रिकेटर हैं? चलिए आंसर देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर अड़तीस का जो आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा, इंग्लैंड का। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन देखिए ये आपको अर्थशास्त्र से है। किसी वस्तु की कीमत में वृद्धि से क्या अभिप्रेरित है? तो देखिए इसका उनचालीस का जो आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा इसका आंसर, यानी मुद्रा के मूल्य में गिरावट और वस्तु के मूल्य में वृद्धि। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर देखिए चालीस, चालीस नंबर क्वेश्चन जो आपको कहता है, चालीस नंबर क्वेश्चन देखिए कहता है निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया रासायनिक अभिक्रियाओं से संबंधित है? चालीस का जो आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा, उच्च तापमान पर वायु की उपस्थिति में तांबे के तार को गर्म करना। तो दोस्तों ये था आपका चालीस जनरल अवेयरनेस का क्वेश्चन। वैसे देखिए दोस्तों इसका आप मैथ रीजनिंग बनाइए, यदि आपको विशेष दिक्कत हो तो कमेंट कीजिए, आपको मैं पूरी तरह से प्रयास करूंगा कि आपको मैं उसको कन्फ्यूजन दूर करूं। कुछ क्वेश्चन आपको मिस देखने को मिल सकता है, आप कमेंट जरूर कीजिएगा, आपको मैं डिटेल के साथ डिस्क्रिप्शन में इसकी जानकारी दे दूंगा। तो आज की वीडियो में इतना ही, फिर अगली वीडियो आते हैं, तब तक के लिए जय हिंद।